Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से आप अपने balon ko Lamba, Kala, Ghana kaise kar sakte हो वो बताऊंगी। तो एक बार ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छी रेमेडी लगने वाली है। तो मैं आपको इसको, ये रेमेडी को इस इस्तेमाल करने से पहले कुछ चीज़ें पहले ही बता देती हूँ कि आप इसको जब भी इस्तेमाल करो ना तो आपको अपने बालों को धुलकर एक, एक बार इसको यूज़ करना है, क्योंकि अगर आप बिना धुले बालों में करोगे तो उतना इफेक्ट नहीं दिखाएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात, आप अगर इस रेमेडी को यूज़ कर रहे हो ना तो मैं बता रही हूँ हफ्ते में आपको दो बार ट्राई करना है। दो हफ्ते तक आप ये लगातार कीजिएगा, मतलब चार बार ट्रायल में देखिएगा, आपके बाल इतने ज़्यादा अच्छे लंबे थिक हो जाएंगे कि आप एक बार खुद भी देखते रह जाओगे। घने तो होंगे ही बाल, साथ साथ में आपके बाल बहुत ही लंबे काले भी हो जाएंगे। तो एक बार ये रेमेडी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, होममेड ही होने वाली है, बहुत ही यूज़फुल इफेक्टिव इसके रिजल्ट देखने को आपको मिलेंगे। और लास्ट में मैं आपको अपने बालों को भी दिखाऊंगी, क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट्स हैं कि एक बार दीदी आप अपने बाल भी दिखाइए। तो मैं आपको लास्ट में बताऊंगी किस तरीके से आपको लगाना है स्कार्फ में, और लास्ट में मैं अपने बाल भी आपको एक बार दिखाऊंगी, रिवील ज़रूर करूँगी। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हो, मैंने ना अदरक ले रखी है और नॉर्मली मैं भी ऐसी कुछ चीज़ों का यूज़ करती हूँ जिससे आपके बाल ना आपके भी और मेरे भी अच्छे रहें और बहुत ही लंबे रहें और थिक भी रहें। तो आप नॉर्मली अगर आपको थिक बाल रखने हैं ना तो आप ये रेमेडी ट्राई कर सकते हो। तो अब मैं बातें तो बाद में कर लूँगी, पहले आपको बता देती हूँ। सबसे पहले मैंने अदरक ले रखी है। तो अदरक आपको पता है कि अदरक में ऐसे ऐसे एसिड्स और ऐसी ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जिससे आपके बाल बहुत ही ईजी तरीके से लंबे होते हैं और आपके बाल टूटते नहीं हैं। तो आप इसको, अगर आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। अगर आपके बाल, अगर सर में बाल ही नहीं है ना, अगर आप टकले भी हो ना, तब भी ये रेमेडी अगर आप लगाओगे ना तो आपके बाल आना रीग्रो स्टार्ट हो जाएंगे। और आप सोचते हो कि मैं इतनी सारी रेमेडीज़ बताती हूँ तो सभी में बाल कैसे लंबे होंगे, तो मैं आपको बता देती हूँ हर चीज़ ना अपना अपना फ़ायदा करती है और हर चीज़ ना फ़ायदा तो करती है बट आपको पता नहीं रहता है। और आप अगर इसको टाइम पे लगाओगे ना इस चीज़ को तो आपको फ़ायदा ज़रूर करेगी। तो मैंने लौंग के भी कई सारे वीडियोज़ डाल रखे हैं, बट लौंग से ज़्यादा इफेक्टिव मैं आपको बताऊँगी अदरक है, क्योंकि अदरक ना आपके बालों की स्काल्प को साफ़ करती है, लौंग लंबा बढ़ाता है, बट आपके ये अदरक है ना, ये मल्टी जैसे काम नहीं होता क्या, मल्टी काम करेगी, आपके बाल भी बढ़ाएगी, बालों को जो स्काल्प है उसको भी साफ़ रखेगी, आपके जितने भी प्रॉब्लम्स है ना बालों के रिलेटेड वो बिल्कुल ख़त्म हो जाने वाली है, क्योंकि इससे डैंड्रफ भी बिल्कुल अच्छी तरीके से ख़त्म हो जाता है, हट जाता है। ये रेमेडी यूज़ करने के बाद डैंड्रफ हटाएगी, बाल लंबे करेगी, साफ़ करेगी आपके स्काल्प को, और साथ साथ में आपके बालों को इतना शाइनी और इतना ज़्यादा आपके जैसे आप एक्सटेंशन करवाने जाते हो बालों का, आप क्यों करवाने जाते हो, क्योंकि आपको अच्छे बाल चाहिए होते हैं, बट अगर आप अपना हज़ारों रुपए का खर्चा बता बचाना चाहते हो तो ये रेमेडी ट्राई कीजिएगा। आप तो सबसे पहले आपको अदरक कद्दूकस कर लेनी है, उसके बाद आपको लेना है प्याज। अब प्याज तो मैं क्या ही बोलूँ, इतना ज़्यादा अच्छा इफेक्ट करता है ना कि आपको क्या ही, मैं भी आपको क्या ही बोलूँ, क्योंकि इस ये प्याज है ना, ये ऐसा एक चीज़ है जो आपके बाल ना, अगर आपके बाल है भी नहीं ना तो भी ये बाल लाने का काम करेगा। और साथ साथ में गर्ल्स के लिए तो मैं स्पेशली बता रही हूँ, प्याज एक वरदान होने वाला है। अगर आप इसको खाते हो ना, इंटेक करते हो तो ये मुंह से स्मेल ज़रूर देता है। तो उसके लिए मैं आपको नहीं बोल रही हूँ, खाने के लिए नहीं बोल रही हूँ, बट आपको इसको लगाने के लिए बोल रही हूँ, वो भी बालों में, क्योंकि प्याज का रस है ना हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, बहुत ही इफेक्टिव होता है। बाल आपके बहुत ही स्पीड से बढ़ने लगते हैं, स्पीड से बढ़ाने का काम आपका प्याज करता है। अगर आपके बेबी हेयर भी नहीं है ना फोरहेड पे जो हेयर होते हैं ना वो भी अगर आपके नहीं है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। लगाने के बाद आपके सौ परसेंट बाल बढ़ेंगे ज़रूर। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, प्याज का नॉर्मली आपको ना निकाल लेना है छिलका। और प्याज तो ऐसी चीज़ है ना कि आपको ना एक्ट्रेस भी, बहुत सारे टीवी एक्ट्रेस भी आपको ना ऐड करते हुए दिख जाएंगे। बहुत बहुत बड़े बड़े एक्ट्रेस भी बोलते हैं कि प्याज आपको लगाना चाहिए, बट वो लोग क्या करते हैं, वो तेल के फॉर्म में आपको बताते हैं, बट आपको मैं देसी तरीके से बता रही हूँ जिससे आपका खर्चा भी नहीं हो सके। तो इसको आपको ट्राई ज़रूरी करना है। और प्याज तो आप अगर आप दादी नानी से भी पूछोगे ना अपने, या मम्मी पापा से भी पूछोगे तो वो भी ज़रूर बोलेंगे कि प्याज बहुत ही अच्छा होता है। इस रेमेडी को ना आप ट्राई कर सकते हो। अगर आप दो मतलब इसको आपको ट्राई करना है दो बार हफ्ते में। और इसको ट्राई करने की एज लिमिट मैं बता देती हूँ। तो आपको ना, आप मतलब एज लिमिट तो क्या है, आप बारह साल के ऊपर हो ना तो आप इसको ट्राई कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से, आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छे दिखाएंगे। और इस रेमेडी को अगर आप ट्राई कर रहे हो ना तो मैं आपको बता देती हूँ, जो आपको प्याज लेना है ना वो बिल्कुल लाल प्याज लेना है, क्योंकि मैं राजस्थान से बिलोंग करती हूँ तो प्याज हमारे साइड तो दो टाइप के आते हैं, एक, एक लाल वाला प्याज आता है, एक आता है सफ़ेद वाला जो खाने वाला प्याज रहता है। वो सफ़ेद वाला प्याज कड़वा नहीं रहता है, बट ये जो लाल वाला प्याज है ना, मैं कसम से बता रही हूँ बहुत ही ज़्यादा मतलब कड़वा रहता है। और इसको अगर आप कद्दूकस भी करोगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा आंसुओं का सामना करना पड़ेगा। तो अभी भी मैं इसको रेमेडी को भी बना रही थी ना तो टीयर्स निकल ही रहे थे, इतना ज़्यादा ये इफेक्टिव है। और आप अगर कुछ भी गॉगल भी लगाओगे, कुछ भी आप रेमेडी भी ट्राई करोगे ना, मतलब कुछ भी आप अपने आंखों में आंसू नहीं लाने के लिए करोगे तब भी आपके आंसू, अगर आपने इस तरीके से इस तरीके का लाल प्याज ले रखा है तो, तो अभी मैं ना अब इसको कद्दूकस करते टाइम में मुझे बहुत ही आंसू आ रहा है, बट क्या कर सकते हैं, आपको पता ना कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, इसलिए इसको मैं भी नॉर्मली रोज़ लगाती हूँ। रोज़ तो क्या मैं रोज़ तो डेली रूटीन में लगाती हूँ, मतलब हफ्ते में एक बार तो लगा ही लेती हूँ या पंद्रह दिन में एक बार तो मैं लगाती हूँ इसको, क्योंकि ये बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और अच्छी चीज़ें आपको यूज़ करनी चाहिए। अब मैं आपको ये बता देती हूँ दूसरी चीज़ कि आप इसको ट्राई करो, ठीक है दीदी हम ट्राई करेंगे इसको, आपने बना लिया एक दिन तो ठीक है, बट आप एक हफ्ते लगा रहे हो, दूसरे हफ्ते आपको पता ही नहीं है, आप भूल चुके हो उस चीज़ को, तो वो आपको नहीं करना है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। तो थोड़ा इसको ना रेमेडी को यूज़ करिएगा। और मैंने ना अभी प्याज कद्दूकस कर लिया, मैंने बहुत ही बड़ा काम किया है, क्योंकि इसको आप कद्दूकस करोगे ना तो आपकी आंखों में से इतना ज़्यादा आंसू निकलेंगे कि मैं आपको क्या ही बोलूँ। तो इस तरीके से ना आपको क्या करना है, नॉर्मली प्याज को और जो अदरक है ना उन दोनों को ही पेस्ट को इस तरीके से एक साथ कर लेना है। और अब क्या करेंगे, इसका जो रस है ना वो पूरा हम डाल लेंगे दूसरे वाले इस तरीके से बर्तन में। तो मैंने नॉर्मली ना ये देख सकते हो आप, ये मैंने दूसरी चम्मच ये देख सकते हो छलनी ले रखी है, सॉरी टू से, बट ये मैंने इस तरीके से छ-, जो छलनी होती है ना वो ले रखी है। तो अब मैं चम्मच का काम तो नहीं करूँगी, मैंने चम्मच बहुत ही बहुत बोल दी है, चम्मच का काम नहीं करना है, हाथों से आपको अच्छे तरीके से इसको मैशअप कर लेना और इसका जितना भी रस हो ना उसको आपको ट्रांसफ़र कर देना है एक कटोरी में। तो अगर आप इसको ना चम्मच से करोगे तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं करेगा, मैं तो मेरे हिसाब से बता रही हूँ आपको। अगर आपको हाथ गंदे नहीं करना है तो आप नहीं भी कर सकते हो, मतलब हाथों का यूज़ चम्मच का कर सकते हो, बट मैंने हाथों से इसको अच्छी तरीके से निकाल लिया पूरे रस को, और अब ये रस ना ट्रांसफ़र हो चुका है इस तरीके से एक कटोरी में। तो आपको क्या करना है, बालों को आपको पहले तो वॉश कर लेना है, फिर बालों को सुखाना है। थोड़ा सा प्रोसेस लंबा होगा, मैं आपको बता रही हूँ, बट अगर आपके ये भी है ना कि आपने कल बाल धुले, आज इस वीडियो को देख रहे हो, दो दिन मतलब एक दो दिन पहले धुले हो बाल तो आप ट्राई कर सकते हो। बट कुछ लोग क्या होता है कि एक दो हफ्ते पहले बाल धुले रहते हैं, क्योंकि अभी मैं गर्ल्स की बात बता रही हूँ, कुछ कुछ गर्ल्स की आदत होती है सभी की नहीं बट कुछ कुछ की होती है, मेरी भी थी पहले। तब अगर आप बालों का केयर करोगे ना तभी आपके बाल अच्छे तरीके से बढ़ेंगे। वो बोलते हैं ना कि अगर आप फल में, आप अगर पेड़ में भी पानी डालते हो तभी वो बढ़ता है, तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, केयर करोगे ना तो ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए। तो इस तरीके से ना अब ये देख सकते हो आपको क्या करना है, पहले बाल को अच्छी तरीके से सुखा लेना है धुलकर, और फिर आपको क्या करना है, आपको सुलझा लेना है बालों को। और स्कार्फ में ना आपको शेड करते करते, मतलब स्प्रे से भी कर सकते हो या नॉर्मली आप ना कोई भी कॉटन से भी कर सकते हो, कॉटन बॉल से भी, जिसको रुई बोलते हैं हिंदी में नॉर्मली। तो आपको ना नीचे वाइट वाइट पार्टिकल दिख रहा होगा, वही आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो नॉर्मली मेरे बाल तो अच्छे तरीके से बड़े हुए हैं, अब मेरे को ज़्यादा बड़े बाल भी नहीं चाहिए क्योंकि आपको पता है कि स्कूल लाइफ में इनको वॉश करना बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है, क्योंकि छुट्टी एक दिन ही मिलती है संडे की, तो संडे आपको हफ्ते में दो बार धोना चाहिए। मैं भी दो बार धुलती हूँ बालों को। तो अगर आपको कम छुट्टियाँ मिलती है ना तो आपको इस चीज़ से इस तरीके से इतने बाल भी ठीक है, बट आपको अगर और भी लंबे बाल चाहिए ना तो आप ट्राई कर सकते हो। बालों को मैंने थोड़ा सा हाईलाइट करवा रखा है, इसीलिए आपको इस तरीके से कलर भी दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करनी है हफ्ते में दो बार। मैंने पूरा प्रोसेस आपको बता दिया है। तो।